आज के फैशन के दौर में हर कोई अपने आप को बेहद खूबसूरत दिखाना चाहता है और खासकर लड़कियों की बात करें तो लड़कियां इन दिनों जिस तरीके से नेल एक्सटेंशन, अलग-अलग तरीके के नेल पेंट के ट्रेंड को अपना रही हैं, ये आपको खूबसूरत तो दिखाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कहीं ना कहीं ये आपके लिए खतरनाक भी साबित हो सकता है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं स्किन एक्सपर्ट और डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर दीपाली भारद्वाज। मैम, जिस तरीके से हमने देखा है कि आजकल जो खासकर लड़कियों की बात करें तो वो बॉलीवुड स्टार्स को या सिंगर्स को देखकर बहुत ज़्यादा इंस्पायर हैं और नेल, नेल एक्सटेंशन कराना उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी बन गई है। उनको लगता है कि नेल एक्सटेंशन से वो बहुत खूबसूरत दिख सकती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी माना जा रहा है कि नेल एक्सटेंशन से आपकी स्किन को भी परेशानी हो सकती है, यानी कि स्किन डिसीज भी हो सकती है। तो आप इसे कैसे देखती हैं?
जी देखिए, बिल्कुल ये जो Acrylic nails हैं अगर आप रेगुलरली इन्हें कराते हैं तो वो आपके काफ़ी हानिकारक हो सकते हैं। उससे आपका नेल बेड ख़राब हो सकता है, स्किन पे एक डिजीज़ होती है जिसे लाइकन प्लानिस कहा जाता है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स, वो ट्रिगर हो सकते हैं। एंड इसमें जो ग्लू केमिकल लगता है उसकी स्मेल से हमें इंटरनल कैंसर्स हो सकते हैं। और मैं आपको बताऊं कि अच्छी हेल्थ के लिए मैं अपनी फोर्टीज़ में हूँ, ये मेरे अपने नेल्स हैं, ठीक है, ये बिल्कुल भी Acrylic नहीं है। बहुत बारी मुझसे पेशेंट्स पूछते हैं और ये मेरे जेन्युइन नेल्स इसीलिए हैं क्योंकि एक सबसे बड़ी दिक्कत जो है आजकल यंगस्टर्स ये सब कराने लग गए हैं। तो जब हम लोग छोटे थे तो हम अपने नेल्स पे नेल पॉलिश भी नहीं लगाते थे क्योंकि वो जो कहते हैं पढ़, पढ़ने लिखने वाले बच्चे, जितना आप केमिकल्स में जितनी जल्दी घुसेंगे, जितना आप केमिकल्स को अपने पास लाएंगे, वो उम्र के साथ खराब करेगा। या तो नेल को काला कर सकता है, नीला सा कर सकता है। अगर आप डार्क नेल पॉलिश बहुत सालों तक लगाते हैं, Acrylic लगाते हैं तो नेल बेड खराब हो सकता है, स्किन एलर्जीज, इन्फेक्शंस और कैंसर तक हो सकता है। तो केमिकल से जितना दूर रहें वो अच्छा है। जब उसको शुरू तब करें जब आप डिसिप्लिन के साथ कर सकते हैं। और अगर आपको Acrylic कराना है तो साल में छह महीने कराइए, छह महीने छुट्टी जरूर रखिएगा।
क्योंकि मैम आज की बात करें तो फंकी कलर्स लगाना हर किसी को पसंद है और खासकर नेल एक्सटेंशन में ये कि जो ग्लू की बात आपने की, तो वो ग्लू कुछ ऐसे केमिकल से बना होता है जो कहीं ना कहीं कैंसर को भी बढ़ावा दे सकता है या आपकी स्किन में ऐसी कैंसर की डिसीज हो सकती है।
जी देखिए, Skin cancer इससे अभी तक तो ऐसा डॉक्यूमेंटेड नहीं है, मगर इसके अंदर जो रेजिन्स एंड शुगर्स वगैरह यूज होती हैं उनके एंजाइम से इंटरनल कैंसर जरूर हो सकता है। They are all carcinogenic, ये क्लियर है। तो उनकी जो फ्यूम्स है उस वक्त जब जेल लग रहा होता है तब हम जो सूंघते हैं, अगर हमारे नेल पे है कहीं कहीं से थोड़ा बहुत निकल रहा है, आप जब खाते हैं तो वो आप इंटरनली इंजेस्ट कर लेते हैं, तो internal diseases, sarcoidosis, granuloma, auto immune disorders, ये सब पाया जा सकता है।
मैम, Gel Manicure पेडिक्योर भी आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है, तो इससे कैसे प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और इन सब चीज़ों से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
देखिए, बचने के लिए सबसे पहले तो आप ये मेकअप और ब्यूटी की जो चीज़ें हैं उनको उम्र के साथ लेट शुरू करें और पेरेंट्स को ये बढ़ावा देना चाहिए कि स्कूल में और कॉलेज में लड़कियाँ कम से कम करें। दूसरी चीज़, जगह बदल बदल के करें, जहाँ भी जाएं मेक श्योर कि वो हाइजीनिक हो। जगह बदलने का मेरा मतलब ये है कि आपका मतलब जो सैलून है वो बदलाए। अगर आप सेम टेक्नीशियन के साथ भी करना चाहते हैं तो मेक श्योर कि सब कुछ बहुत हाइजीनिक हो। अगर आपके हाथ पे कहीं भी कोई कट हो तो वो उस वक्त आप प्लीज़ उसको अवॉइड करें। साल में दो चार महीने के लिए ब्रीदिंग पीरियड दें कि आपके नाखून सांस ले सकें, तो उसके ऊपर कोई कलर नहीं होना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है सर्दियों में या गर्मियों में जब भी आपको लगता है आप सोशली कम अवेलेबल है लोगों से, उस वक्त आप एक एक महीने का ब्रेक ज़रूर लें।
बस एक आखिरी सवाल है कि जो यंगस्टर्स हैं यानी कि गर्ल्स हैं, कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं, उनको लगता है कि नेल एक्सटेंशन कराने से या सुंदर फंकी कलर्स लगाने से बेहद खूबसूरत वो लगते हैं, और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि चाहे वो सिंगर रिहाना हो या फिर आलिया भट्ट, उनसे ज़्यादा इंस्पायर्ड वो हो जाती हैं। तो मैम ये कैसे पता चल सकता है कि स्किन में जो हम करा रहे हैं और ये किसी बीमारी को बढ़ावा दे रहा है, क्या कुछ इसके क्या सिम्टम्स क्या रहते हैं?
देखिए, सिम्टम्स तो इसकी उम्र के साथ ही आते हैं और आप इसको सू भी नहीं कर सकते। लिविंग इन इंडिया हमारे लॉज इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं हैं आज की डेट में सू वगैरह को लेके कंज्यूमर प्रोटेक्शन में। मगर हाँ, अगर आपका कहीं से Acrylic निकल रहा है, कहीं से आपको नेल वो कहते हैं वो फिलिंग वगैरह करना है, यहाँ से चिप हो रहा है, ये हो रहा है, तो उस उंगली को कवर करके रखिए। आप खाएंगे तो आप खुद ही समझ लीजिए आप उस ग्लू को भी तो खा रहे हैं जो थोड़ा थोड़ा आधा आधा अधूरा सा निकला हुआ है। तो बी वेरी पर्टिकुलर, यहाँ पे कोई कट वगैरह आ जाए तो उसको आप टेक केयर करें। अगर आप डायबिटिक हो तो आपको आइडियली ये सब कराना ही नहीं चाहिए क्योंकि चांसेस ऑफ इन्फेक्शन ज़्यादा है आपकी नेल्स में और स्किन में इन केमिकल से। सो, इन चीज़ों का आप थोड़ा सा सावधान रखिए और इनको आ, मैं बार बार कहूँगी कि थोड़े टाइम के लिए पीरियड ज़रूर दीजिएगा कि आप कुछ ना कराएं ताकि आपके नाखून सांस ले पाएँ।
तो आपने देखा, ये थी हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर दीपाली भारद्वाज, जो कि बता रही हैं कि जो चीज़ें नेचुरल हो सकती हैं उसको हम आर्टिफिशियल की तरफ ना जाए, और अगर कराना बेहद ज़्यादा ज़रूरी भी हो जाता है तो बेहतर क्वालिटी और बेहतर जगह पर जाकर ही आप इस तरीके की चीज़ों का इस्तेमाल करें। कैमरा पर्सन प्रहलाद के साथ रचना, न्यूज़ 18 दिल्ली।